हलो दोस्तों कैसे हैं टीए स्कोर्वा चेनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज का वीडियो आज की वीडियो में हम देखेंगे जो हमारा SRP होता है जो हमारा मुविंग हेट होता ही है जो Disco में बड़ी से लाइट लगए रहती है जो बड़ा सा लाइट ठीकते है उपर में जिया दोस्तो ऐसा फी लाइट बलते हैं उसका bulb अगर खराफ हो जाए उसका लैम्प अगर खराफ हो जाए तो उसको आप कहाँ से लेंगे जी यहां दोस्तो इसी की उपर यहां वीडियो है यहां लैंप यहां बल्ब आपको TotalSolution.in में मिल जाएगा जी यहां दोस्तो आज हम उस बल्ब का अन्बॉक्सिंग करेंगे यहां बॉक्स जी है दोस्तो यहां SRP Stain Company का 7R का बल्ब है आईए दोस्तो इसकी हम अन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं और यह भी जाने के कोशित करते हैं कि कैसा दिखता है क्या होता है कैसे रहता है और इसकी प्रैसिंग क्या है कहां मिलेगा कैसे लेंगे इन सब बा इंच के आसपास का बॉक्स है और यहां पर लिखा हुआ है सेवन आर दोसो तीस वाट और यहां खुला और यहां खुला यहां खुला यहां खुला यहां दोस्तो हम बॉक्स खोल रहे हैं और हमें दीख रहा है ओपन करने के समय एक फर्माकॉल बॉक्स के उपर में इसे हम कवर कह सकते हैं धकन कह सकते हैं और धकन हटाने के बाद बहुत ही खुर्फूरत पेकिंग के रूप में यहां लेंप हमें दिखता है जी हां दोस्तों यहां पूरा का पूरा जो थर्मकॉल है वह बॉक्स में बहुत ही सही तरीके से अच्छे तरीके से रखा हुआ है हम पहले तरमकोल निकालते हैं, मिलब को बाद निकालेगे दोस्तों जी यहां दोस्तों यहां थरमकोल हमारा निकल गया है यह देखें थरमकोल और पीछे से पैक है पूड़ा और गेप लगबग इतना यह निकी की एक इंच की आसपास इसका गेप होगा नीचे से हैं और कटिंग बल्ब के अनुसार ही कटा हुआ है और बल्ब उसमें बिल्कुल सेफ और सुरक्षित यहां रखा हुआ है और दोस्तों इसे निकालते समय हमको बिल्कुल ध्यान रखना है कि इसे कैसे निकाले थोड़ा से चूप होगा तो हमारा पच्छी सो से तीन दिमाग नहीं लगाना है कभी कभी कुछ नहीं करने से कुछ अच्छा हो जाता है कभी कभी दिमाग नहीं लगाने से कुछ अच्छा हो जाता है तो हम यहां पगड़ के खीचे दिमाग लगाए नहीं नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं यह बस पीछे से धक्का देना है जी है दोस्तो मैं पीछे से धक्का दे रहा हूँ यह पीछे से धक्का दिये लैंप हमारे हाथ में आ गया जी है दोस्तो इसे यहां से निकालने के लिए मैं मना क्यों कर रहा हूँ क्योंकि इसका जो लैंप का यह पॉइंट है वह बहुत ही नाजुक होता है अगर आप इसे निकार रहे हैं और माल लिए इसके सपोर्ट में ऐसे उपर खीच दिये तो यह तो तूट जाएगा बल्ब जो में फिलामेंट है तो तूट जाएगा और जब वो तूट जाएगा तो हमारा पचीस सो से तीन जार का दूशान हो जाएगा जिया दोस्तों यह तरीका था इसे इस थर्मकोर से बहार निकालने का और भी कई तरीके हैं जब आप इसे अपने हां से चुएंगे तो आप पैटिकल करके देखेंगे जिया दोस्तों यहां बल्ब मेरे हाथ में आ गया है जिया दोस्तों यहां से जो लाइट रिफ्रेक्ट हो रहा है वहां मल्टी करण दिख रहे हैं बैगनी रेट सब लाइट इसमें दीख रहे हैं मुझे और यहां बहुत ही जमकदार हिस्सा दीख रहे हैं और यहां इसका पिलमेंट है और इसके पॉइंट यहां पर यहां दो पॉइंट यहां पर दिया हुआ है और डिटेल इसमें डिटेल कंपनी का नाम जिया कंपनी का नाम Osram जिलिए दोस्तों Osram और सिरीज है HRI 230-वाट और Made in China जिलिए दोस्तों इस टाइप के और जो पारिक वाला काम है तो यहां सेवन आर का सेवन आर का यहां पावर लेंप है और दिखने में बहुत ही छोटा है दोस्तों लेकिन जब यह मुविंग हैड में एस रपी में लगता है और जब पावर राण होता है तो लगभट इसनी मोटी वाइट रोजनी हमें ऐसा रखती है कि जैसे आस्मान मे ही सीधा उपर चला गया है और चांद को छूकर आजाएगा छूकर ही आता होगा क्या पता फिरहार मेरे कदेंगों तो वे हैं कि इतना छोटा सा लेंप है और एस रपी में लगने के बाद क्या जबर जस्त उसमें क्या पावर फुल रोशनी आती है मन पड़ेगा भाई यह लें बहुत जबजस्त हैं अब मैं सोच रहा हूँ इसको मैं अपने बेटरूम में लगा लू तो देखते हैं कैसा रोशनी आता है ओके दोस्तों यह रहा मज़ा कबाद तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं इसे पर्चेस करना चाहते हैं कभी आपका इसार पी लाइट फ्यूज हो गया खराग हो गया अगर आपको इसे बाय करना हो मंगाना हो चाहे टेन आर का हो चाहे सेवन आर का हो किसी भी चीज का आपको कुछ भी चीज की जरौत हो सबसे पहले आप इस नंबर पर यह जो नीचे में नंबर दिखा रहा है 982-06-09521 कोई भी डिजे का अगर वह पॉसिबल होगा तो उसका रेटवेंट सब कुछ आपको दे दिया जाएगा और अगर इससे आप खहिदना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं या भी वेबसाइट www.totalsolution.in इसे आप क्रोम में उपन करके विजिट कर सकते हैं और लेंब केटेगरी में जा करके आप इसे वहाँ देख सकते हैं और इसे आप मंगा सकते हैं खरी सकते हैं जी है दोस्तों अगर यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों क साथ अपने ग्रूप में अगर दोस्तों को सेयर कर दीजे लाइक कर दीजे और मेरे चैनल को सब्स्राइब कर दीजे ताकि आप इसी परकार महतरपुर्फ रड्स की जानखरियों वाला व्रीओ जियो मीश ना करे तो फटाक से सब्स्क्राइब कर दीजे और हम फीर के लिए जय हिन, जय भारत, जय शत्तिसगर.